श्री सद्गुरु देवाय नमः। भाइयों बहनों, इस संसार में यदि किसी से सच्चा प्रेम हो सकता है तो वह केवल प्रभु से ही हो सकता है। बाकी जो प्रेम है वह स्वार्थ के वशीभूत होकर किए जाते हैं। भगवान अपने भक्त के प्रेम, विश्वास और भाव का पूरी तरह से ध्यान रखते हैं। वह बिना मांगे आपकी सारी ज़रूरतों को पूरा किया करते हैं। इसलिए संत जनों का कहना है कि अपने आप को भगवान को समर्पित कर दो। जिसने ऐसा किया वह आनंद में रहता है। हमारे बिहारी जी ऐसे ही हैं। एक बार आप विश्वास करके तो देखिए। आज आपको ऐसी ही सत्य कथा सुनाने जा रहा हूं जिसे सुनकर आप भी बिहारी जी से प्रेम करने लग जाएंगे। इस कथा को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक अवश्य देखिएगा। अगर आप ऐसी ही भक्तिपूर्वक कथाएं लगातार सुनना चाहते हैं तो Achyut Prabhat यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबा दें, जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन लगातार आपको मिलते रहें। कानपुर जनपद निवासी विनीता जी भगवान श्री कृष्ण की परम भक्ति, उनको यह भक्ति विरासत में मिली थी। उनकी माता जी को भी भगवान से काफ़ी प्रेम था। उनके साथ भी भगवान ने लीलाएं करी थी। विनीता जी का विवाह उन्नीस सौ अंठानवे में हो गया था। वह जब ससुराल पहुंची तो वहां उन्होंने पाया कि वहां सभी लोग के अंदर भक्ति का भाव नहीं था। वह सभी संसार में रमे हुए थे, जिसके कारण विनीता का मन काफ़ी व्यथित रहता था। लेकिन उसके बावजूद भी वह सुबह सबसे पहले उठकर अपनी पूजा पाठ कर लिया करती थी। उसके बाद गृहस्थी के काम किया करती थी। शादी के चार पाँच साल बीत जाने के बाद भी उनको प्रारब्धवश कोई भी संतान नहीं हुई, जिस कारण से उनकी सास आए दिन बांझ होने का ताने दिया करती थी। वह करे भी तो क्या करे, वह बेचारी केवल रोकर शांत हो जाती थी। यह रोज की बात हो गई थी। सास और परिवार वालों के ताने उससे बर्दाश्त नहीं होते थे। इन सब के बावजूद उसका प्रति उससे बहुत प्रेम करता था। एक दिन जब वो मैके आई हुई थी तो उसकी भाभी ने उससे बांके बिहारी जी के चमत्कार की कई कथा उसको सुनाई और कहा, बिहारी जी की लीला का कोई पार नहीं। तुम एक बार वृंदावन जाओ तो सही, तुम्हारा भाव अच्छा है। बिहारी जी सबकी सुनते हैं, तुम्हारी भी जरूर सुनेंगे। इस बात का विश्वास करो, जो भी गया है उनके पास उसकी प्रार्थना जरूर सुनी है। अब तो विनीता जी के मन में बिहारी जी के लिए तड़प पैदा हो गई। वह जब ससुराल आई तो उसने अपने पति से बिहारी जी के दर्शन करने के लिए वृंदावन जाने की बात कही। पति ने दस दिन के बाद चलने को कहा। वह बहुत खुश हो गई। वह बिहारी जी के दर्शन करने के लिए इतनी उत्सुक हो गई कि दिन रात उसे बिहारी जी को ही याद किया करती थी और उस दिन का बेसब्री से इंतजार करने लगी। जिस दिन उनको जाना था उससे एक दिन पहले उसके पति ने अपनी माँ से वृंदावन जाने की बात कही तो वह भड़क गई। कहीं वहाँ जाकर क्या होगा, कुछ नहीं होने वाला। किंतु पति ने कह दिया कि शादी के बाद उसने पहली बार कहीं जाने को कहा है। उसका विश्वास है कि वहाँ जाकर उसकी गोद भर जाएगी तो उसके विश्वास का मान मैं जरूर रखूँगा।
उन लोगों ने रात में तैयारी कर ली और सुबह वृंदावन जाने को तैयार हो गए। उस दिन विनीता की खुशी का कोई ठिकाना न था। जब वह लोग शाम को वृंदावन पहुंचे तो पति ने एक आश्रम में एक कमरा ले लिया, वहीं रुके। वहीं से तैयार होकर वह लोग बिहारी जी के दर्शन करने चले गए। बिहारी जी के लिए भोग प्रसाद और फूल माला लेकर वह मंदिर प्रांगण में पहुंच गए। बिहारी जी को देखकर तो विनीता जैसे बावली हो गई। वह बस एक टक निहारती रही। उसकी आंखों से लगातार अश्रुधारा निकल रही थी। फिर वह पति के साथ उनके करीब पहुंची और गोसाई जी को फूल माला प्रसाद दिया। गोसाई जी ने उनको भगवान का प्रसाद और फूल माला दिए। विनीता जी ने अपने मन ही मन बिहारी जी से अपनी सारी बात कह दी। वह रोते रोते उनसे विदा ली कि तभी एक आठ वर्ष का बालक उनके पास कहीं से आ गया। वह बहुत सुंदर था, घुंघराले बाल थे, पीताम्बर ओढ़ रखा था। उसने एक सेब दिया और बोला, यह लो, अगले साल लाला को लेकर जरूर आना। यह कहकर वह भीड़ में कहीं गायब हो गया। विनीता को कुछ समझ में नहीं आया कि यह सुंदर सा बालक कौन था, उसने क्यों कहा कि अगले साल लाला को लेकर आना। वह कुछ नहीं बोली। वह आश्रम आकर कमरे में आ गई। उसने वह फल खा लिया तो उसे इतना आनंद हुआ कि जिसे शब्दों में बयान नहीं कर सकती। वह रात भर उस बालक के बारे में सोचती रही कि उसे लगा कहीं वह बिहारी जी तो नहीं थे जो मुझे आशीर्वाद देने आए थे। वह फूट फूट कर रोने लगी। अगले दिन उन लोगों ने यमुना जी में स्नान किया और प्रमुख मंदिरों के दर्शन किए और अपने घर वापस आ गए। एक माह बाद उसका पैर भारी हो गया। उसके घर में खुशी का माहौल छा गया। नौ माह के बाद फरवरी 2004 को उसने एक सुंदर से बालक को जन्म दिया। पूरे घर में खुशियां ही खुशियां छा गईं। विनीता ने अपने सासू माँ से कहा, मुझे बेटे के साथ बिहारी जी के दर्शन करने जाना है। सासू माँ ने कहा, क्यों नहीं, अब की बार हम सभी लोग वृंदावन चलेंगे और बांके बिहारी जी के दर्शन करेंगे। तीन दिन के बाद सभी लोग बिहारी जी के दर्शन करने वृंदावन पहुंच गए। बिहारी जी के सम्मुख पहुंचकर विनीता ने अपना लाला बिहारी जी की तरफ बढ़ा दिया। गोसाई जी ने बिहारी जी के चरणों में रखा पुष्प और प्रसाद विनीता को दिया। विनीता की आंखें खुशी से आंसू से भर चुकी थी, वो लगातार बहे जा रही थी। चलते चलते उसने बिहारी जी से कहा, प्रभु अपने चरणों की दासी को कभी भूलना नहीं, बुलाते रहना। भाई बहनों, आपने देखा भगवान कभी भी अपने भक्त को निराश नहीं करते। बस आपका विश्वास और भाव सच्चा होना चाहिए। भगवान की यह कथा अगर आपको पसंद आई हो तो कृपया करके कमेंट में राधे राधे लिखना मत भूलिएगा। अगर आपके पास भी Banke Bihari, राधा नाम या वृंदावन से जुड़े अनुभव हो तो उसको मेरे ईमेल या व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं, जिस पर वीडियो बनाकर अपने चैनल में अवश्य प्रस्तुत करूंगा। ईमेल का पता, व्हाट्सएप नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। राधे राधे।